चलिए तो स्टार्ट करते हैं। आवाज आ रही है ना, क्लियर है ना? बता दिया करिए, आवाज जैसे ही आए तो क्लियर कर दिया करिए ताकि यहाँ पर हम क्लास स्टार्ट कर दिया करें। चलिए जय श्री राम। चलिए पहला प्रश्न आपसे पूछा गया है कि निम्नलिखित में से किसे सर्वश्रेष्ठ स्तूप मानते हैं? सर्वश्रेष्ठ स्तूप जो मानते हैं वो किसे मानते हैं? चलिए यहाँ पर जवाब दीजिए, 248 का सही जवाब कौन सा हो जाएगा? याद रखिएगा ऑप्शन राइट आपका जवाब हो जाएगा सी, सांची का स्तूप। हमने बताया भी था कि जो सांची का स्तूप है ये सबसे बड़ा स्तूप है, तो ऑप्शन राइट आपका यहाँ पर सी सही हो जाएगा। ठीक है, अगले प्रश्न आते हैं। प्रश्न आपसे अगला है, सांची का स्तूप किस शासक ने बनवाया था? सांची का स्तूप किस शासक ने बनवाया था? यहाँ पर आपका जवाब राइट हो जाएगा कौन सा? बी बिल्कुल सही आ रहा है, तो आपका जवाब बिल्कुल सही है, अशोक ने बनवाया था। ठीक है, अगले प्रश्न आते हैं। प्रश्न आपसे अगला है, अशोक के शिलालेखों में प्रयुक्त भाषा है। अशोक के शिलालेखों में प्रयुक्त जो भाषा है वो आपकी कौन सी है? संस्कृत, प्राकृत, पाली या आपका हिंदी? आपका जवाब हो जाएगा ऑप्शन राइट यहाँ पर बी, प्राकृत भाषा है। ठीक है, आपका जवाब बी बिल्कुल राइट आ रहा है। अगला प्रश्न आपका दिया है कि निम्नलिखित में से कौन सा अशोककालीन अभिलेख खरोष्ठी लिपि में है? या देखिए अशोक के समय एक अभिलेख था खरोष्ठी लिपि में, और ये खरोष्ठी लिपि वाला जो आपका अभिलेख था वो आपके शाहबाजगढ़ी में, ठीक है, कहाँ पर? शाहबाजगढ़ी वाला था, तो आपका जवाब हो जाएगा सी नंबर। अगला प्रश्न आपका दिया है कि पत्थर पर प्राचीनतम शिलालेख किस भाषा में थे? पत्थर पर प्राचीनतम शिलालेख किस भाषा में थे? तो याद रखिएगा आपका जवाब यहाँ पर कौन सा होगा? तो यहाँ पर आपका जवाब हो जाएगा सी, आपके प्राकृत भाषा में थे। कौन से भाषा में? तो प्राकृत भाषा में, ऑप्शन रेड का यहाँ पर आपका सी हो जाएगा। अगला पूछा है कि ब्राह्मी लिपि का प्रथम उद्वाचन किस पर उत्कीर्ण अक्षरों से किया गया है? मतलब जो ब्राह्मणी लिपि है, ब्राह्मी लिपि है, ब्राह्मी लिपि, ये इसका उद्वाचन या कह सकते इसका ज्ञान ये जो आपका हुआ था वो उत्कीर्ण अक्षरों में से किया गया किसके? तो आपका जवाब कौन सा हो जाएगा? यहाँ पर हो जाएगा पत्थर की पट्टियों पर, ठीक है, पत्थर की पट्टियों पर, तो आपका जवाब हो जाएगा ए नंबर। नेक्स्ट प्रश्न आपका है, अशोक के शिलालेखों सर्वप्रथम किसने पढ़ा था? ये प्रश्न आपका बहुत ज्यादा बार पूछा गया है कि अशोक के शिलालेखों को जो सर्वप्रथम पढ़ा था वो किसने पढ़ा था। चलिए एक बार भाई जितने लोग जुड़ चुके हैं, जितने लोग जुड़ चुके हैं एक बार वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। जितने लोग अभी अभी आए हैं, जितने लोग अभी तक नहीं लाइक किए हैं, एक बार वीडियो को लाइक करें भाई, जल्दी से सब लोग लाइक कर दिया करिए जल्दी से, है ना, आते ही लाइक कर दिया करिए, उसमें आपको टाइम भी आपका वेस्ट नहीं होगा, है ना। चलिए तो देखिए यहाँ पर कह रहे हैं अशोक के शिलालेखों को सर्वप्रथम किसने पढ़ा था? यहाँ पर दो सौ चौवन का जवाब यहाँ पर सही हो जाएगा सी, आपके जेम्स प्रिंसेस ने पढ़ा था। इसका राइट आंसर आपका यहाँ पर सी सही हो जाएगा। ठीक है, अगले प्रश्न आते हैं। प्रश्न आपसे अगला है कि ब्राह्मी लिपि को सर्वप्रथम किसने पढ़ा था? चलिए यहाँ पर जवाब दीजिए कि ब्राह्मी लिपि को सर्वप्रथम किसने पढ़ा था? गुड इवनिंग भाई, गुड इवनिंग। चलिए तो देखो यहाँ पर आपका जवाब हो जाएगा ऑप्शन राइट आपका डी, जेम्स प्रिंसेस ने पढ़ा था। यहाँ पर 255 का जवाब डी सही हो जाएगा। अगला है कि वह स्थान जहां प्राक अशोक ब्राह्मी लिपि का पता चलता है।
वह स्थान जहां प्राक जो आपकी अशोक ब्राह्मी लिपि का है, ब्राह्मी लिपि का, इसका जो पता चलता है ये कहां से है? तो यहां पर याद रखिए आपका जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी अनुराधापुर से। ठीक है, जो आपका अशोक के ब्राह्मी लिपि से पता चला है ये इनके कौन आपके, तो आपके अनुराधापुर का जवाब लेख है, तो ऑप्शन आपका हो जाएगा कौन सा, बी हो जाएगा। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया है कि प्राचीन प्राचीन भारत में निम्नलिखित में से कौन सी एक लिपि दाईं ओर से बाईं ओर लिखी जाती थी? देखो दिया गया प्राचीन काल में जो आपके अभिलेख थी, मतलब कह सकते हैं दाईं ओर से बाईं ओर, दाईं ओर से दाईं से बाईं ओर जो आपकी है ना, तो यहाँ पर कह सकते हैं कि आपका जवाब बनेगा यहाँ पर डी खरोष्ठी अभिलेख थी। ठीक है, कौन था? तो खरोष्ठी थी, यहाँ पर जवाब डी सही हो जाएगा। अगला पूछा गया है अशोक का अपने अभिलेखों में से सामान्यतः जिस नाम से उल्लेख हुआ है वो आपका कौन सा है? मतलब कहा गया है कि अशोक का जो नाम है, अशोक का जो नाम है वो शिलालेखों में किस नाम से उल्लेखित किया गया है? चलिए ये प्रश्न आपने पढ़ा है कि प्रियदर्शी कौन सा, ऑप्शन डी हो जाएगा, प्रियदर्शी बनेगा, डी नंबर आपका सही जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न आपसे पूछा है जो कि मौर्योत्तर काल में आ चुके हैं, यहां पर आपसे कह रहा है कि उत्तरी तथा उत्तरी पश्चिमी भारत में सर्वाधिक जन, जन सर्वाधिक संख्या में तांबे के सिक्कों को किसने जारी किया था? यहाँ पर कह रहा है, कह रहा है उत्तरी तथा उत्तरी पश्चिमी भारत में सर्वाधिक संख्या में तांबे के सिक्कों को किसने जारी किया? चलिए तांबे के सिक्कों को जारी किसने किया, यहाँ पर सही जवाब कौन सा हो जाएगा? चलिए दो सौ नवासी का जवाब देना है, सही जवाब किसका आ रहा है? चलिए यहाँ पर जवाब जो कि आपका सही हो जाएगा ऑप्शन राइट, वेरी गुड, काफी अच्छा प्रयास है, बढ़िया है। यहाँ पर जवाब कुछ लोगों के आए हैं, यहाँ पर जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी, यहाँ पर आपका जवाब हो जाएगा बी, दो सौ नवासी का बी बनेगा कुषाणों ने, ठीक है, कुषाणों ने, ऑप्शन राइट आपका बनेगा, यहाँ पर बी नंबर आपका हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न आते हैं। प्रश्न आपसे अगला है, कह रहा प्राचीन भारत में निम्न में से किस एक ने नियमित रूप से सोने के सिक्के चलाए थे? नियमित रूप से, नियमित रूप से सोने के सिक्के, सोने के सिक्के यहां पर चलाया था किसने? चलिए गुड इवनिंग, नमस्ते। चलिए तो देखिए यहाँ पर आपका सोने के सिक्के नियमित रूप से पूछा है तो आपका जवाब हो जाएगा कुषाणों ने। किसने चलाया था? कुषाणों ने चलाया था, ऑप्शन आपका सही जवाब हो जाएगा सी नंबर। अगला पूछा गया है कि बुद्ध का किसके सिक्कों पर अंकन हुआ है? मतलब जो गौतम बुद्ध थे इनका चित्र बना हुआ है किसके सिक्कों पर, किसके सिक्कों पर? तो याद रखिए कनिष्क के, है ना, कनिष्क के समय चौथी बौद्ध संगीति हुई थी, तो आपका जवाब हो जाएगा यहाँ पर बी, कनिष्क के सिक्कों पर अंकन हुआ है बुद्ध जी का। अगला पूछा गया है निम्नलिखित में से किस शासन को सर्वप्रथम सोने के सिक्के जारी करने का श्रेय दिया जाता है? जो सोने के सिक्के जारी किया था सर्वप्रथम किसने किया था? यहाँ पर सही जवाब कौन सा हो जाएगा? याद रखिए इसका जवाब हो जाएगा विम कटफिसिस। कौन थे? विम कटफिसिस थे। देखा जाए तो शुद्ध सोने, है ना, यहाँ पर यह भी शब्द कह सकते हैं, शुद्ध सोने के सिक्के जारी करने वाला जो शासक था वो विम कटफिसिस था। इसका राइट आंसर आपका बनेगा यहाँ पर आपका बी नंबर। अगला पूछा है कि अवधेय सिक्कों पर किस देवता का अंकन मिलता है? यहाँ पर अवधेय देवता, अवधेय आपके सिक्के हैं, और ये सिक्के थे जिस पर आपके देवता थे, ये देवता थे कौन? तो आपका डी हो जाएगा कार्तिकेय, ठीक है। इसका राइट आंसर आपका बनेगा कौन से देवता थे? तो आपकी कार्तिकेय हो जाएंगे, ठीक है। जो नया प्रश्न हो उसको स्क्रीनशॉट लीजिएगा, ठीक है। चलिए अगला है कि कुषाण शासक कनिष्क का राज्याभिषेक किस सन में हुआ था? जो कुषाण शासक थे कौन? कनिष्क। और कनिष्क का जो राज्य राज्याभिषेक हुआ था ये कब हुआ था? चलिए इसका जवाब क्या बनेगा? तो यहाँ पर आपका जवाब हो जाएगा ऑप्शन राइट आपका अठहत्तर एडी में, ठीक है, अठहत्तर एडी में हुआ था। इसका राइट आंसर आपका कौन सा हो जाएगा? यहाँ पर आपका डी सही हो जाएगा, अठहत्तर वाला लगाना है, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न आते हैं। प्रश्न आपसे अगला है कि शक संवत कब प्रारंभ किया गया था? शक संवत कब प्रारंभ किया गया? यहाँ पर देखो शक संवत है ना, तो यहाँ पर कह सकते हैं कि शक संवत जो प्रारंभ किया गया था अठहत्तर ईस्वी में। ऑप्शन राइट आपका हो जाएगा कौन सा? यहाँ पर बी हो जाएगा अठहत्तर ईस्वी में, ठीक है। अगला प्रश्न आपका दिया है कि विक्रम एवं शक संवतों में कितना अंतर होता है? आपने पढ़ा होगा विक्रम संवत, आपने पढ़ा होगा शक संवत, है ना। जो अंतर होता है वो कितने वर्षों का अंतर होता है? याद रखिए इन दोनों के बीच जो अंतर होता है वो 135 वर्ष का अंतर होता है। कितना होता है? 135 वर्षों का अंतर होता है। अगला विक्रम संवत कब से प्रारंभ हुआ था? विक्रम संवत कब से प्रारंभ हुआ था? तो विक्रम संवत जो प्रारंभ हुआ ये हुआ था कब? तो आपका जवाब हो जाएगा बी, सत्तावन ईस्वी पूर्व में। कब हुआ था? सत्तावन ईस्वी पूर्व में। ऑप्शन राइट आपका हो जाएगा यहाँ पर आपका बी सही हो जाएगा, ठीक है। अगले प्रश्न आते हैं। प्रश्न आपसे अगला है अश्वघोष किसका समकालीन था? अश्वघोष किसका समकालीन था? यहाँ पर सही जवाब कौन सा बनेगा? चलिए अश्वघोष की बात किया है तो यहाँ पर याद रखिए ये था आपके कनिष्क के समय, ऑप्शन आपका सी कनिष्क के समय में हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला दिया है निम्नलिखित में से कौन एक कनिष्क के दरबार से संबंध नहीं रखता है? इनमें से बताइए कि जो कनिष्क के दरबार से संबंधित नहीं था वो आपका कौन नहीं था? देखो अश्वघोष भी थे, चरक भी थे, नागार्जुन भी थे, लेकिन याद रखिएगा कि कनिष्क के संबंध में पतंजलि का कोई लेना देना इनके दरबार से नहीं था। तो इसका राइट आंसर आपका बनेगा कौन सा? डी हो जाएगा, ठीक है। अगला पूछा गया है कि निम्न में से कौन कनिष्क प्रथम के दरबार में नहीं गया था? कनिष्क प्रथम के दरबार में कौन नहीं गया था? तो यहाँ पर याद रखिए अश्वघोष गए थे, पार्श्व भी गए थे, वासुमित्र गए थे, लेकिन यहाँ पर विशाखा दत्त, विशाखा दत्त आपके कनिष्क प्रथम के दरबार में नहीं रहे थे। यहाँ पर आपका जवाब सही हो जाएगा आपका डी नंबर, नहीं गया था कौन? विशाखा दत्त, जिनकी रचना है मुद्रा राक्षस, ठीक है। अगला पूछा गया है कि शुंग वंश के बाद किस वंश ने भारत पर राज किया था? शुंग वंश के बाद किस वंश ने भारत पर राज किया? देखो शुंग के बाद कौन आया था? शुंग के बाद आपके आए थे कौन? तो आपके कंडव वंश, ठीक है। कौन से वंश? तो आपके कंडव वंश थे। इसका राइट आंसर आपका बनेगा सी। ये शुंग वंश के बाद जो आपका वंश उद्भव हुआ था वो आपका कंडव वंश था। इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा सी। कनवा बोलते हैं, कभी कभी इसे कनवा भी बोलते हैं और इसे क्या बोलते हैं? कंडव भी बोल देते हैं। अगला आपसे पूछा गया है कि मौर्यों के बाद दक्षिण भारत में सबसे प्रभावशाली राज्य था।
देखो कह रहा है, देखो मौर्य जो था वो तो बहुत शक्तिशाली थे ही, लेकिन इनके बाद जो दक्षिण भारत में सबसे प्रभावशाली हुए थे वो आपके कौन से थे? ये थे सातवाहन। सातवाहन जिन्होंने शीशे के सिक्के चलाया था। भारत में सर्वप्रथम शीशों के सिक्के किसने चलाया था? मतलब यहाँ पर आपका जवाब सातवाहन हो जाएगा। ठीक है, अगला पूछा गया है कि सिमुक निम्न वंशों में से किसका संस्थापक था? सिमुक एक शासक था सिमुक, और ये जो था किसका संस्थापक था, किस वंश का संस्थापक था? याद रखिए ऑप्शन आपका डी हो जाएगा, सातवाहन का संस्थापक कौन था? सिमुक था। ऑप्शन आपका जवाब हो जाएगा A number, sorry D number Satavahana. ठीक है, सिमुक। अगला पूछा है कर आपसे कि किस चीनी जनरल ने कनिष्क को हराया था? यहाँ पर देखिए एक चीनी जनरल थे जिन्होंने भारत में कनिष्क को हरा दिया था। ये हराए थे कौन? तो ये थे आपके पान चाऊ। याद रखिए यहाँ पर याद रखिए स्क्रीनशॉट लीजिए, जो कठिन लगा करे उसे कॉपी में नोट किया करिए। यही तरीका होता है यूट्यूब में अगर आप टेस्ट लगा रहे हैं, नहीं तो कोई मतलब नहीं है, टाइम पास करने से कोई मतलब नहीं है। जो आपके लिए नया हो उसे कॉपी में नोट करिए, उसके बारे में और सर्च करिए और गहनता से अध्ययन करिए। समझ में आया? चलिए अगला पूछा गया है, कह रहा है निम्न में से किस वंश के साम्राज्य की सीमाएं भारत के बाहर तक फैली थी? ऐसा भी एक वंश था जिसका साम्राज्य बसा था या सीमाएं थी उसके भारत के बाहर तक फैल गई थी। यहाँ पर आपका जो वंश था कौन? तो आपका जवाब हो जाएगा सी, कुषाण वंश। ठीक है, कुषाण वंश का ये जो शासक था ये बहुत दूर तक इनका फैलाव था, मतलब अपने देश से थी और बाहर देशों में भी थी। तो आपका जवाब यहाँ पर सी सही हो जाएगा। अगला पूछा गया है कह आपसे कि कला की गंधार शैली निम्न समय में फली फूली थी। मतलब कह सकते हैं कि उत्खनन हुआ था, फली फूली थी, ज्यादा चरम पर आपका आ गई थी जो गंधार कला शैली है। ठीक है, तो गंधार कला शैली किसके समय में फली फूली? तो आपका जवाब हो जाएगा यहाँ पर आपका सी, सॉरी कुषाणों के समय में। ठीक है, ऑप्शन आपका हो जाएगा ए, कुषाणों के समय, कुषाणों के समय गंधार कला शैली आपकी काफी यहाँ पर प्रचलित हुई थी, फली फूली, ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला पूछा गया है कि अफगानिस्तान का बामयान प्रसिद्ध था। अफगानिस्तान में एक कह सकते हैं कि एक जगह है और ये जगह जो थी बुद्ध की प्रतिमा के लिए, ठीक है, किसके लिए? बुद्ध की प्रतिमा के लिए अफगानिस्तान का बामयान प्रसिद्ध आपका था, जो कि बुद्ध की प्रतिमा के लिए था। ठीक है, तो इसका राइट आंसर आपका डी सही हो जाएगा। अगला पूछा गया है कह आपसे कि जो कला शैली भारतीय और यूनानी, अर्थात यूनानी को ग्रीक भी बोलते हैं, तो जो कला शैली भारतीय और यूनानी ग्रीक आकृति का सम्मिश्रण है उसे क्या कहते हैं? मतलब भारत में यूनानी का भी है ना, और यहाँ पर कह सकते हैं कला शैली जो भारतीय है, इन दोनों का मिश्रण, मिश्रण का जो आपका है वो कौन सा है? यहाँ पर आपका जवाब सही हो जाएगा सी, ये है गंधार कला। गंधार कला जो आपकी है ये यूनानी भी है और आपकी भारतीय कला का मिश्रण है, तो ऑप्शन आपका सी हो जाएगा गंधार।
अगला दिया गया है कि प्राचीन काल के भारत पर आक्रमणों के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा एक सही कालक्रम है। भारत में आपने देखा है बहुत आपके आक्रमण हुए हैं और क्रम से बात में की जाए, क्रम से देखा जाए तो यहाँ पर आपका कौन सा हो जाएगा, तो सबसे पहले आपके यूनानी आए थे, फिर आपके शक आए थे, फिर आपके कुषाण आए थे। कौन आए थे पहले? पहले यूनानी, फिर शक, फिर आपके कुषाण। तो आपका जवाब ए हो जाएगा, यूनानी, शक और आपके कुषाण। अगले प्रश्न आते हैं, प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है, कह रहा है पहला ईरानी शासक जिसने भारत के कुछ भाग को अपने अधीन किया था। ये याद रखिए पहला ईरानी था, पहला ईरानी शासक था जो भारत के कुछ भाग को अपने अधीन कर लिया था। और ये अधीन किसने किया था? तो डेरियर प्रथम आपने नाम सुना होगा कि डेरियर ने आपके भारत को, यहाँ पर भारत के कुछ हिस्से को अपने कब्जे में ले लिया था, डेरियस, ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला है निम्न राजवंशों में से सबसे पुराना राजवंश। ये भी क्वेश्चन आपका बहुत पूछा जाता है कि सबसे पुराना राजवंश इनमें से कौन सा है, सबसे पुराना राजवंश इनमें से कौन सा है। तो यहाँ पर आप बताइएगा कि आपका जवाब यहाँ पर सही कौन सा हो जाएगा। चलिए यहाँ पर राष्ट्रकूट है, चालुक्य है, पल्लव है और आपके सातवाहन है। याद रखिएगा मौर्य वंश तो दिया नहीं इनमें, ये मौर्य वंश आपको दिया है। याद रखिए इसका आपका जवाब हो जाएगा सातवाहन, ठीक है। सातवाहन के बाद ही, ये सातवाहन के बाद ही अदर आपके यहाँ पर कह सकते हैं राष्ट्रकूट, चालुक्य और आपके पल्लव आए हैं, ठीक है। तो इसका जवाब जो हो जाएगा कौन हो जाएगा, डी हो जाएगा। अभी आपने पढ़ा क्रम से, ये पहले सातवाहन आपने सुना था, अभी राष्ट्रकूट तो अभी पढ़ा नहीं है, मतलब देखा जाए तो यहाँ पर सातवाहन अभी आपने पढ़ा है क्रम से, लेकिन ये चीज तो अभी नहीं पढ़ा था ना, तो यहाँ पर आपका डी हो जाएगा। अगला पूछा गया है, हाँ अगर मौर्य साम्राज्य होता वो तो क्वेश्चन होता है, लेकिन ऐसा ऐसा क्वेश्चन कभी कभी कर देते हैं कि वो मौर्य जो आप पढ़ते हैं हमेशा ना, बोलोगे ये क्वेश्चन गलत है, नहीं, ये समय भी देखना पड़ेगा, ठीक है। अगला है कि आंध्र सातवाहन राजाओं की सबसे लंबी सूची किस पुराण में मिलती है। यहाँ पर याद रखिए जो आपके आंध्र सातवाहन है, इन राजाओं की सबसे लंबी जो सूची है उनके बारे में जो लिखा है वो लिखा है मत्स्य पुराण में, जो कि सबसे पुराना पुराण आपका होता है मत्स्य पुराण में आंध्र सातवाहन के राजाओं के बारे में लिखा गया है। ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। अगला आपसे पूछा गया है, कह रहा है सातवाहनों की राजधानी अवस्थित थी। सातवाहनों की जो राजधानी थी वो आपकी क्या थी? सातवाहनों की जो राजधानी थी वो आपकी कौन सी थी? चलिए यहाँ पर जवाब कौन सा हो जाएगा, तो 313 का ऑप्शन राइट आपका जवाब ए हो जाएगा, अमरावती, ठीक है, अमरावती ऑप्शन आपका जवाब यहाँ पर ए सही हो जाएगा, ठीक है। अगले प्रश्न आते हैं, प्रश्न आपसे अगला है, राजा खारवेल का नाम जुड़ा है, राजा खारवेल का नाम जो जुड़ा है किससे जुड़ा है? तो भाई खारवेल की बात किया है तो यहाँ पर खारवेल से भी क्वेश्चन मिलने लगेंगे। राजा खारवेल जो आपके हैं ये आपके कौन हैं? तो आपके हाथी गुम्फा अभिलेख, सबसे बड़ा अभिलेख जो कि यहाँ पर देख सकते हैं कि हाथी गुम्फा अभिलेख के साथ जुड़ा है खारवेल का नाम। ये खारवेल भी आपके हैं, याद रखिएगा। अगले की जो क्लास होगी उसमें खारवेल के बारे में पूरा पढ़ेंगे।
अगला क्वेश्चन यहाँ पर आपका आ गया जो कि पॉलिटी का आ गया है, ठीक है। पॉलिटी से क्वेश्चन आपके दिए गए हैं। कह रहा है मौलिक अधिकार जो है, मौलिक अधिकार है ये क्या हो सकते हैं, निलंबित हो सकते हैं या नहीं हो सकते हैं, क्या नहीं होंगे। यहाँ पर आपका जवाब सही कौन सा हो जाएगा, सोच समझ कर जवाब दीजिए। समझने का समय आपको दिया गया है, समझ कर ही जवाब आपको देना है। यहाँ पर कौन सा हो जाएगा। चलिए देखिए यहाँ पर जो मौलिक अधिकार है, मौलिक अधिकार है कभी निलंबित नहीं किया सकते हैं, ऐसा तो नहीं है। बताया भी गया होगा कि जो आपके मौलिक अधिकार हैं वो आपातकाल स्थिति में निलंबित किए जा सकते हैं। अगर आपातकाल लगता है तो ऐसी स्थिति में मौलिक अधिकार आपके निलंबित किए जा सकते हैं, ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला आपसे पूछा गया है, कह रहा भारतीय संविधान में किस अनुच्छेद के अंतर्गत नागरिकों को मौलिक अधिकार प्रदान किए गए हैं? नागरिकों को मौलिक अधिकार प्रदान किए गए हैं वो किस अनुच्छेद के तहत किए गए हैं? चलिए यहाँ पर सही जवाब कौन सा हो जाएगा? चलिए यहाँ पर जवाब हो जाएगा आर्टिकल 12 से लेके 35 तक आपके जो दिए हैं भाग तीन में, भाग तीन में आर्टिकल 12 से 35 तक वर्णन मिलता है मौलिक कर्तव्यों को, जिन्हें हम लोग गारंटी भी बोलते हैं, मौलिक कर्तव्यों को गारंटी भी बोलते हैं, याद रखिए, है ना, जिनका हनन नहीं होता है, ठीक है। अगला पूछा गया है, कह रहा भारतीय संविधान के निम्नलिखित अनुच्छेदों में से कौन सा विधायन सत्ता पर पूर्ण नियंत्रण लगाता है? विधायकों की जो सत्ता है, विधायन सत्ता पर जो पूर्ण नियंत्रण लगाती है वो आपका कौन होता है? मतलब यहाँ पर कह सकते हैं कि जो समानता शब्द आपका है, समानता शब्द आपका है, सबके लिए जो कानून होगा, सबके लिए जो आपका कानून है वो आपका बराबर होगा। और ये है किसमें, तो आपके आर्टिकल आपके चौदह में दिया गया है, सबके लिए एक जैसा आपका है, ठीक है। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया है, कह रहा है भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद संवैधानिक प्रावधानों को संघीय संसद, राज्य विधान पालिकाओं द्वारा बनाए गए नियमों या कानूनों पर प्राथमिकता प्रदान करता है? देखो संघीय संसद द्वारा राज्य विधान विकास जो विधान परिषद है, पालिकाएं हैं, इनके लिए भी प्राथमिकता या कानून आपका कह सकते हैं प्रदान करता है। तो याद रखिए ये है आपका कौन, तो अनुच्छेद आपका यहाँ पर तेरह है, अनुच्छेद तेरह हो जाएगा। इसका राइट आंसर आपका बनेगा ए नंबर, अनुच्छेद तेरह है, यहाँ पर राइट आंसर आपका हो जाएगा ए नंबर आपका हो जाएगा, ठीक है। कि जो कानून आपका बन चुका है, है ना, बार बार उसका खंडन नहीं किया जा सकता है, ठीक है। यहाँ पर आपका जवाब ए सही हो जाएगा। अगले प्रश्न आते हैं, प्रश्न आपसे अगला है, भारतीय संविधान के अनुच्छेद तेरह का मुख्य उद्देश्य निम्नलिखित में से किसके संदर्भ में संविधान की सर्वोच्चता सुनिश्चित करता है? जो अनुच्छेद तेरह है, अनुच्छेद तेरह है, ये जो कर सकता है वो राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत के बारे में भी है, मौलिक अधिकार में भी है और आपके मौलिक कर्तव्यों के बारे में भी बताया गया है। तो यहाँ पर आपका जवाब हो जाएगा, यहाँ पर अनुच्छेद तेरह जो है ये सब का उद्देश्य इन तीनों से ही लगा हुआ है, तो ऑप्शन आपका डी सही हो जाएगा। अगला पूछा गया है कि धर्म आदि के आधार पर विभेद का प्रतिषेध, मतलब भारत के संविधान का अनुच्छेद पंद्रह एक मूल अधिकार है जिसे इसके द्वारा अधीन वर्गीकृत किया गया है। पंद्रह वाला जो आर्टिकल है, आर्टिकल जो आपका पंद्रह है, इस आर्टिकल पंद्रह की बात किया है तो यहाँ पर आप क्या जवाब दे सकते हैं?
तो आर्टिकल 15 है आपके समता का अधिकार। देखो धर्म में तो है नहीं है, शोषण में तो है नहीं है, संस्कृत में है नहीं है, तो आता किसमें है? आता है समता का अधिकार में, क्योंकि समता का अधिकार शुरू होता है आर्टिकल 14 से लेके 18 तक, ठीक है। आर्टिकल 14 से 18 तक दिए हैं समता के अधिकार में। अगला पूछा गया है कि भारतीय संविधान में समता का अधिकार 5 अनुच्छेदों द्वारा प्रदत्त किया गया है। तो भी आपका देख सकते हैं, आपको बोला भी गया है, और आपका कौन सा हो जाएगा? तो यहाँ पर कह सकते हैं आर्टिकल 14 से लेके 18 तक हो जाएगा, जो कि राइट आंसर आपके यहाँ पर सी सही हो जाएगा, ठीक है ना, क्लियर है ना। चलिए अगला पूछा गया है, कह रहा है भारतीय संविधान में जैसा, भारतीय संविधान में जैसा निहित है, निम्न में से कौन सा समता के मौलिक अधिकार में सम्मिलित नहीं है। मतलब समझिए इस प्रश्न को, समझिए क्या कह रहा है। कह रहा है आपसे यहाँ पर कि जो आपका समानता है, ठीक है ना, समानता आपका दिया है जो भारतीय संविधान में जैसा निहित है बताया गया है, निम्न में से कौन समता के मौलिक अधिकार में सम्मिलित नहीं है। तो कह रहे हैं कानून के समझ समानता, सामाजिक समानता, अवसर की समानता, ये तो बताई गई हैं, लेकिन यहाँ पर आर्थिक समानता के बारे में यहाँ पर नहीं बताया गया है। तो आर्थिक समानता के बारे में नहीं बताया गया है, इसका राइट आंसर आपका यहाँ पर डी हो जाएगा। अगला पूछा गया है कि मौलिक अधिकारों के अंतर्गत कौन सा अनुच्छेद बच्चों के शोषण से संबंधित है। बच्चों के शोषण से संबंधित है। देखो शोषण की बात क्या है, शोषण की बात क्या है, तो यहाँ पर आपका जवाब सही कौन सा हो जाएगा। चलिए 24 आपका जवाब आ रहा है, तो बिल्कुल सही जवाब है, यहाँ पर आपका अनुच्छेद 24 हो जाएगा, बच्चों के शोषण से संबंधित है। कारखाने वगैरह में इन्हें यहाँ पर कठिन कार्यों में इनका काम नहीं कर देंगे, करना चाहिए, ठीक है। और कराते हैं तो भी फिर दिक्कतें तो होगी, सरकार भी उस पर कह सकते हैं कि केस करेगी, ठीक है। अगला है कि मूल अधिकारों के अंतर्गत कौन सा अनुच्छेद बालकों के नियोजन से सीधा संबंधित है। बालकों के नियोजन से सीधा संबंधित है, तो अभी आपने पढ़ा आर्टिकल जो आपका कौन सा है यहाँ पर 24, ठीक है, आर्टिकल आपका 24 है, है ना। लेकिन अगर आपके दिमाग में आ रहा है 23 क्या है, तो 23 क्या होता है, 23 में होता है इसमें कोई भी व्यक्ति पर, कोई भी व्यक्ति पर बालात आश्रम करता है, मतलब कह सकते हैं कि किसी भी व्यक्ति को उसका वास्तविक मजदूरी नहीं देते हैं, तो ऐसी स्थिति में वो आपका 23 होता है। लेकिन बालक को अगर है तो आपका, आपका 24 हो जाएगा, ठीक है। अगला पूछा गया है कि संविधान के जिस प्रावधान द्वारा अस्पृश्यता का उन्मूलन किया गया है वो आपका कौन सा है। देखिए यहाँ पर दिया है अस्पृश्यता कानून, है ना, और आप लोग जानते हैं छुआछूत वाला सिस्टम किसमें है, तो आर्टिकल यहाँ पर अनुच्छेद जो आपका 17 है, ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। अगला आपसे यहाँ पर पूछा गया है कि भारत के संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद प्रेस की स्वतंत्रता से संबंधित है। प्रेस की स्वतंत्रता से संबंधित है, प्रेस की स्वतंत्रता से संबंधित है, यहाँ पर आपका कौन सा है।
यहाँ पर आपका जवाब सही हो जाएगा अनुच्छेद 19, ठीक है, अनुच्छेद 19 में प्रेस की स्वतंत्रता यहाँ पर आपको दी गई है नंबर। अगला है भारत का संविधान स्पष्टता प्रेस की आजादी किंतु व्यवस्था नहीं करता है, किंतु यह आजादी अंतर्निहित है, ये आपको किसमें दिया है, मतलब वही बात की गई है आपके प्रेस के बारे में ही, ठीक है, प्रेस के बारे में ही दिया गया है। और ये दिया गया है अनुच्छेद 19 के फर्स्ट के ए में और आ में, मतलब ए के आ में, मतलब उसको भी आपको तोड़ा गया है, तो आपका जवाब ए सही हो जाएगा। अगला पूछा गया है कि भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में भाषण एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के मूल अधिकार का प्रावधान दिया है, ठीक है, भाषण की अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, आप बोल सकते हैं, भाषण दे सकते हैं, है ना, आपका अधिकार है और अधिकार है तो ये सब जो आपको दिया गया है वो किस पर आपको दिया गया है, किस आर्टिकल के तहत है, तो यहाँ पर आपका जवाब सही हो जाएगा कौन सा, 171 का जवाब सही कौन सा बनेगा, यहाँ पर बी नंबर अनुच्छेद आपका 19 हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला पूछा गया है, कह रहा है भारत में समाचार पत्रों का स्वतंत्र, मतलब जो समाचार पत्र है, समाचार पत्र है इसके बारे में ये ही आपका है क्वेश्चन, तो आपका संविधान का अनुच्छेद 19 के फर्स्ट के फर्स्ट में विशेष रूप से उपबंधित किया गया है समाचार पत्रों के बारे में, जो कि आप देख सकते हैं प्रेस वालों के बारे में बताया गया है, ठीक है। चलिए अगला पूछा गया है कि भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद व्यक्ति के विदेश यात्रा के अधिकार को संरक्षण प्रदान करता है। कोई भी व्यक्ति होता है, देख सकते हैं विदेश यात्रा के लिए, है ना, विदेश यात्रा के अधिकार को जो संरक्षण प्रदान करता है, कहीं भी घूमने की जो आपको देता है, लेकिन यहाँ पर बात किया है विदेश के लिए, है ना, विदेश यात्रा के लिए, तो ये होता है आर्टिकल आपके 21 में दिया गया है, ठीक है। आर्टिकल कौन सा है, तो आपका 21 में विदेश यात्रा के अधिकार को संरक्षण प्रदान करता है। ऑप्शन रेड हो जाएगा कौन सा, यहाँ पर अनुच्छेद हो जाएगा 21 हो जाएगा, ठीक है। अगला पूछा गया है निम्नलिखित अधिकारों में से कौन सा अधिकार अनुच्छेद 19 के फर्स्ट के डी को अनुच्छेद 21 से मिलाकर पढ़ने पर प्राप्त होता है। मतलब अनुच्छेद 19 के फर्स्ट में जो डी है ये भी आपका है और 21 दोनों को मिलाकर ही यहाँ पर यूज किया जाता है, तब इसका वास्तविक अर्थ निकलता है जो कि आपका होता है प्राइवेसी, ठीक है। मतलब अनुच्छेद 19 के फर्स्ट डी को और अनुच्छेद 21 को मिलाकर पढ़ने पर जो होता है वो होता है प्राइवेसी, एकांतता का अधिकार, ठीक है, प्राइवेसी होती है हर चीज की, तो वही आपका दिया है, ऑप्शन आपका सी सही हो जाएगा, ठीक है। अगला पूछा गया है कि संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत सिखों द्वारा कृपाण धारण करना धार्मिक स्वतंत्रता का अंग माना गया है। जो सिख लोग होते हैं वो कृपाण धारण करते हैं, है ना, यहाँ पर कह सकते हैं ये जो स्वतंत्रता है, ये स्वतंत्रता दी गई है वो आपके कौन से में, तो धर्म की बात किया है, धर्म की बात किया है तो आप जवाब क्या दोगे, जवाब दोगे दोगे 24 तो दे ही नहीं सकते हो क्योंकि ये तो आता नहीं है, शोषण में आता है, तो यहाँ पर जवाब बी हो जाएगा, अनुच्छेद 25 हो जाएगा, ठीक है। अगला पूछा गया है कि भारतीय संविधान के अनुच्छेद 25 का संबंध है, 25 का जो संबंध है ये आपका किससे है। चलिए यहाँ पर सही जवाब कौन हो जाएगा, चलिए यहाँ पर आपका सही जवाब, सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी, धर्म की स्वतंत्रता से संबंधित है, सी नंबर आपका हो जाएगा। अगला पूछा गया है कि भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद अल्पसंख्यकों को अपनी मनपसंद शिक्षण संस्थाओं को स्थापित एवं संचालित करने के अधिकार को संरक्षण है। जो अल्पसंख्यक लोग हैं, जो अल्पसंख्यक लोग हैं उनको भी अपनी मनपसंद शिक्षण संस्थान स्थापित करते हैं और इसके लिए इनको संरक्षण भी प्रदान किया गया है, ठीक है। और ये है आर्टिकल आपका अनुच्छेद 30, ठीक है, आर्टिकल 30 है, ऑप्शन राइट आपका डी सही हो जाएगा, ठीक है। अगले प्रश्न आते हैं, प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है, कह रहा है निम्नलिखित में से कौन से अधिकार भारतीय संविधान के अनुच्छेद 32 के अंतर्गत प्रवर्तित किए जा सकते हैं। मतलब आपका जो आर्टिकल है आपका 32, ठीक है, अनुच्छेद 32, तो अनुच्छेद 32 में क्या क्या हो सकता है, 32 में क्या हो सकता है, संवैधानिक अधिकार है, संविधिक अधिकार है, उपरोक्त सभी दिया है, मौलिक अधिकार है। तो यहाँ पर 32 जो आपका है 32 है, यहाँ पर कौन सा हो जाएगा, चलिए 32 की बात करें तो यहाँ पर अनुच्छेद 32 के अंतर्गत संवैधानिक अधिकार, मौलिक अधिकार, देखो यहाँ पर आपको पढ़ाया गया है मौलिक अधिकार के बारे में। संविधान पर अधिकार आपका क्या हो सकता है, क्या संविधान पर क्या आपका अधिकार हो सकता है, क्या संविधिक पर क्या हो सकता है, क्या नहीं हो सकता ना। यहाँ पर आपको अधिकार दिया गया है आपके मौलिक अधिकार का, और मौलिक अधिकार की रक्षा करना ये आर्टिकल 32 में होता है। और आर्टिकल 32 के तहत अगर आपके मौलिक अधिकार पर किसी प्रकार की दिक्कत होती है, आंच आती है, तो आप सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं रिट का प्रयोग करके, या तो रिटों का प्रयोग करके 226 के तहत आप हाई कोर्ट में भी जा सकते हो, ठीक है। ये समझने वाला प्रश्न था, इसका राइट आंसर आपका बी हो जाएगा, मौलिक अधिकार, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न को आते हैं। प्रश्न आपसे अगला है कि मौलिक अधिकारों का संरक्षक है, मौलिक अधिकारों का जो संरक्षक है वो आपका कौन सा हो जाएगा। चलिए 179 का जवाब कौन सा हो जाएगा, मौलिक अधिकार का जो संरक्षक है वो आपका कौन होता है, तो आपकी न्यायपालिका, न्यायपालिका ही आपके मौलिक अधिकारों की रक्षा करती है, ठीक है। अगले प्रश्न आते हैं, प्रश्न आपसे अगला है, कह रहे संविधान के अंतर्गत मूल अधिकारों का संरक्षक कौन है। संविधान के अंतर्गत मूल अधिकार का जो संरक्षक होता है, मौलिक अधिकारों की जो रक्षा करता है, संरक्षण प्रदान किए गए हैं, वो आपका सुप्रीम कोर्ट है, सर्वोच्च न्यायालय है। तो ऑप्शन राइट आपका यहाँ पर सी सही हो जाएगा, ठीक है। अगले प्रश्न को आते हैं, प्रश्न आपसे अगला है कि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने निम्न में से मौलिक अधिकारों में से किसे संविधान का हृदय एवं आत्मा कहा है। तो देखिए यहाँ पर दिया है मौलिक अधिकारों में से किसे संविधान की आत्मा और हृदय कहा है, जो आपके डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के अनुसार। तो यहाँ पर याद रखिए इसका जवाब हो जाएगा कौन सा ऑप्शन आपका हो जाएगा आपका संवैधानिक उपचारों का अधिकार, ठीक है, ऑप्शन डी हो जाएगा संवैधानिक उपचारों का अधिकार। अर्थात जो आर्टिकल है आर्टिकल 32 को डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने मौलिक अधिकारों में से संविधान का हृदय और आपका आत्मा कहा है, ठीक है। अगला पूछा गया है कि व्यक्तिगत स्वतंत्रता के अधिकार के लिए निम्नलिखित में से कौन सी रिट या याचिका दायर की जाती है। मतलब व्यक्तिगत स्वतंत्रता पर हनन हो रहा है, आपके व्यक्तिगत स्वतंत्रता अधिकार पर हनन हो रहा है, तो ऐसी स्थिति में स्थिति में रिट जारी की सकती है, रिट याचिका दायर की जा सकती है, जो कि यहाँ पर कह सकते हैं एक सौ बयासी का ऑप्शन आपका हो जाएगा सी। यहाँ पर होता है हैबियस कार्पस, हैबियस कार्पस ये कह सकते हैं ये आपकी रिट है, पांच रिटें होती उनमें से आपकी इंग्लिश में दे दिया गया है, यहाँ पर आपका सी हो जाएगा, ठीक है।
अगला पूछा गया है, क्या आपसे यहाँ पर किस वाद ने संसद को मौलिक अधिकारों में संशोधन का अधिकार दिया है? देखो दिया गया है कि जो मौलिक अधिकार है उनमें संशोधन कर सकते हो, संशोधन कर सकते हो। ये जो आपका दिया गया था, किसमें दिया गया था, कौन सा वाद है, याद रखिएगा। एक सौ तिरासी का ऑप्शन ए हो जाएगा, केशवानंद भारती बनाम केरलवाद ने ये घोषित किया था, ये पारित किया था कि जो मौलिक अधिकार हैं उनमें संशोधन आदि कर सकते हो। ठीक है, चलिए अगला पूछा गया है कि संपत्ति के मौलिक अधिकार को कब समाप्त किया गया? पहले आपके संपत्ति का अधिकार भी था, लेकिन समय के अनुसार मौलिक अधिकार में संपत्ति अधिकार को हटा दिया गया और इसे एक कानूनी अधिकार रख दिया गया, विधिक अधिकार आपका हो गया। यहां पर आपका जवाब हो जाए कौन सा, तो आपकी चवालीसवीं संशोधन अधिनियम हुआ था 1978 में, इसे यहां से हटाया गया मौलिक अधिकार से और आपके आर्टिकल 300 ए में इसे रख दिया गया है। ठीक है, चलिए अगला, वर्तमान समय में भारतीय संविधान के अंतर्गत संपत्ति का जो अधिकार है ये किस प्रकार का अधिकार है? संपत्ति का अधिकार है वर्तमान में ये कैसा अधिकार है? चलिए, मौलिक अधिकार, वैधानिक अधिकार, नैतिक अधिकार या इनमें से कोई नहीं। चलिए एक सौ पचासी का लॉक करते हैं, ऑप्शन बी यहाँ पर वैधानिक अधिकार है। कैसा है? वैधानिक अधिकार है, ऑप्शन बी सही हो जाएगा। ठीक है, अगले प्रश्न आते हैं। प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है, कह रहा है आपसे यहाँ पर कुल्लू घाटी जिस पर्वत श्रेणी के मध्य अवस्थित है वो आपकी कौन सी है? देखो दिया गया है कुल्लू घाटी, और कुल्लू घाटी जो आपकी अवस्थित है वो कहां पर अवस्थित है? चलिए यहां पर सही जवाब कौन सा हो जाएगा? कुल्लू घाटी की बात किया है ना, और कुल्लू घाटी जो आपको अवस्थित है वो किन दो के बीच है? यहां पर आपका जवाब हो जाए कौन सा, ए नंबर। ये धौलाधार और पीर पंजाल के बीच है। ठीक है, धौलाधार और पीर पंजाल के बीच आपका है, तो ऑप्शन राइट आपको हो जाएगा कौन सा, यहाँ पर ए हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न आपसे पूछा गया है, कह रहा है कि नेलांग घाटी किस राज्य में अवस्थित है? नेलांग घाटी किस राज्य में अवस्थित है? यहाँ पर सही जवाब क्या हो जाएगा? चलिए नेलांग घाटी दिया है और याद रखिए ये कहां पर है, तो ये है आपके उत्तराखंड में। कहां पर है? उत्तराखंड में, ऑप्शन आपका डी सही हो जाएगा। अगला पूछा गया है सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमेलित करना है। सूची में दिया है घाटी और दिया है राज्य, कौन सी घाटी किस राज्य में अवस्थित है, यहाँ पर मिलान करते हैं, कौन सा मिलान यहाँ पर आपका सही हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पर देखिए कह रहे मरखा घाटी, कह रहा है आपसे मरखा घाटी दिया है, मरखा घाटी, और ये मरखा घाटी किन किन के बीच आपकी अवस्थित है। ठीक है, यहाँ पर याद रखिएगा मरखा घाटी जो आपकी है ये आपका आ जाएगा किसमें, जम्मू कश्मीर में, इसका थ्री हो जाएगा। जुकू घाटी कहाँ पर है, तो जुकू घाटी आपके कहाँ पर है, नागालैंड में, इसका फोर हो जाएगा। सांगला घाटी कहाँ पर है, तो सांगला घाटी आपकी हिमाचल प्रदेश में है, इसका दो हो जाएगा। और यूथांग घाटी कहाँ पर है, तो आपके सिक्किम में है, एक हो जाएगा। तीन चार दो एक, तीन चार दो एक, तीन चार दो एक कहीं पर है, तो तीन चार दो एक कहां पर मिल गया, ऑप्शन डी हो गया। ठीक है, अगला पूछा गया है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है, फोर नंबर दिया गया है।
तो कह रहा है शांत घाटी साइलेंट वैली राष्ट्रीय वन नल्ला मलाई श्रेणी में है। तो भाई शांत घाटी बताइए क्या नल्ला मल्ला श्रेणी में है? नल्ला मल्ला श्रेणी में तो आपकी है नहीं है, है ना। साइलेंट वैली जो आपकी है वो आपकी राष्ट्रीय वन के निकट आपके थप्पड़ काडू जल विद्युत परियोजना बनाने का प्रस्ताव है, तो दो सही हो जाएगा। तीसरा दिया है कि कुंती नदी घाटी जो शांत घाटी है साइलेंट वैली के वर्षा प्रचुर वनों में से उद्भूत होती है, तो इसके दो आपके ऑप्शन होंगे जो कि आपका सी आपका हो जाएगा दो और तीन। ठीक है, अगला पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन एक सही सुमेलित नहीं है? कौन एक सही सुमेलित नहीं है? देखो यहाँ पर आपसे पूछा गया है, कह रहा है चांगला दर्रा, जो चांगला है वो आपके जम्मू कश्मीर में है, रोहतांग दर्रा हिमाचल प्रदेश में है, बोमडीला दर्रा अरुणाचल प्रदेश में है, लेकिन यहाँ पर दिया है सेला दर्रा। सेला दर्रा जो आपके उत्तराखंड में नहीं है, ये कहाँ पर आपके पड़ता है? सेला दर्रा आपके कहाँ पड़ता है? तो आपके अरुणाचल प्रदेश में पड़ता है। ठीक है, अरुणाचल प्रदेश में पड़ता है तवांग जिले में। ठीक है, अरुणाचल प्रदेश के तवांग जिले में पड़ता है, याद रखिएगा। अगला पूछा गया है पालघाट निम्नलिखित में से किनके मध्य स्थित है? पालघाट जो दिया है पालघाट ये किसके मध्य अवस्थित है? नीलगिरी और कार्डमम पहाड़ी के बीच में, नीलगिरी और अन्नामलाई पहाड़ी के बीच में, या अन्नामलाई और कार्डमम, या कार्डमम और आपके पालनी के बीच में। राइट आंसर आपका कौन सा बनेगा? याद रखिए इसका राइट आंसर आपका सिक्स का जवाब बनेगा बी। ये है नीलगिरी और अन्नामलाई पहाड़ी के बीच में है, नीलगिरी और अन्नामलाई पहाड़ी के बीच में आपका पालघाट। ठीक है, ऑप्शन आपको हो जाएगा बी नंबर। अगला प्रश्न आपका दिया है निम्नलिखित युग्मों में से सुमेलित नहीं है। निम्नलिखित युग्मों में से सुमेलित नहीं है, कौन सा सुमेलित नहीं है? कह रहा आपसे बोमडीला दर्रा, क्या कह रहा आपसे? बोमडीला दर्रा दिया है। कह रहा आपसे यहाँ पर अरुणाचल प्रदेश जो कि सही है, माना और नीति उत्तराखंड में है, भोर घाट दिया, भोर घाट याद रखिए भोर घाट आपके हिमाचल प्रदेश में नहीं है, ये पड़ता है आपके कहाँ पर? महाराष्ट्र। ठीक है, महाराष्ट्र में पड़ता है, तो यहाँ पर गलती है ऑप्शन सी में। वहीं पर पाल घाट जो आपका पड़ता है वो आपके केरल में। ठीक है, डी सी नंबर आपका, सी नंबर आपका गलती हो गया। अगला पूछा गया है <clears throat> कि अरुणाचल प्रदेश में भारत म्यांमार की सीमा पर कौन सा दर्रा अवस्थित है? अरुणाचल प्रदेश में भारत और म्यांमार के बीच जो आपका दर्रा है वो आपका कौन सा दर्रा है? चलिए जवाब दीजिएगा, याद रखिएगा ये दर्रा कौन सा है, तो ऑप्शन राइट आपका बी हो जाएगा। ये आपका दीफू दर्रा, दीफू दर्रा और एक दर्रा और आपका है पांग सांड दर्रा। ठीक है, पांग सांड दर्रा जो आपका है सांड दर्रा, वो आपका कहाँ पर है? तो आपके म्यांमार और आपके भारत के बीच में है, ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला पूछा गया है नाथुला दर्रा किन दो देशों के मध्य तीसरा सीमा व्यापार बिंदु है? मतलब देखा जाए तो मुख्य रूप से देखा जाए तो तीसरे नंबर पे यहां से व्यापार होता था, जो कि आपके किसके बीच में है? नाथुला दर्रा, जो कि एक देख सकते हैं जैसे चाइना के साथ कुछ भी दिक्कत होती है इस दर्रे को बंद कर दिया जाता है। ठीक है, तो ऑप्शन डी हो जाएगा भारत चीन।
अगला दिया गया है, कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है। यहाँ पर बताइए कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है, कौन सा दर्रा कहाँ पर स्थित है, आपने पढ़ा है कि नहीं पढ़ा है, पढ़ा है कि नहीं पढ़ा है आपने, ये सब दर्रे जो हम पढ़ा रहे हैं पढ़ा है कि नहीं पढ़ा है। पढ़े होंगे तो ज़्यादा समझ में आएगा और नहीं पढ़े तो थोड़ा सा देर में समझ में आएगा, है ना। चलिए तो देखो यहाँ पर दिया गया है कौन सा, तो यहाँ पर आपका दिया है बनिहाल, बनिहाल दिया है तो कह सकते हैं बनिहाल आपकी जम्मू कश्मीर में है। मुलिंगला दर्रा दिया है अरुणाचल प्रदेश, तो मैं मुलिंगला दर्रा जो आपका है अरुणाचल प्रदेश में नहीं है, ये पड़ता है आपके उत्तरकाशी जो आपके तिब्बत में उत्तराखंड, ठीक है, उत्तरकाशी जिले में जो कि आपके उत्तराखंड पड़ता है, ठीक है, उत्तराखंड में आपका है, तो इस कारण से यहाँ पर आपका गलती बी में है। वहीं पर रोहतांग आपके हिमाचल प्रदेश में, जिलेपला आपके सिक्किम में, ठीक है। चलिए अगला पूछा गया है कि लिपुलेख दर्रा स्थित है, लिपुलेख दर्रा ये जो आपके अवस्थित है ये कहाँ पर अवस्थित है। चलिए लिपुलेख की बात किया है, लिपुलेख की बात क्या है, याद रखिए कहाँ पर है लिपुलेख आपका दिया है कहाँ पर, तो आपके उत्तराखंड में हो जाएगा। यहाँ पर आपका सही जवाब कौन सा हो जाएगा, ग्यारह का ऑप्शन आपका सी हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न को बढ़े। चलिए अगला आपसे पूछा गया है, कह रहा है कि सांगला घाटी किस प्रदेश में स्थित है। सांगला घाटी किस प्रदेश में स्थित है, सांगला घाटी किस प्रदेश में है, तो यहाँ पर याद रखिए हिमाचल प्रदेश में एक पड़ता है किन्नौर जिला, ठीक है, किन्नौर जिला में स्थित है जो कि आपके हिमाचल प्रदेश में है। राइट आंसर आपका बनेगा ए नंबर आपका हो जाएगा। अगला पूछा गया है कि नल्ला मल्ला पहाड़ियां किन दो नदियों के मध्य अवस्थित है। नल्ला मल्ला पहाड़ियां किन दो नदियों के मध्य अवस्थित है। यहाँ पर आपका तेरह का ऑप्शन राइट आपका कौन सा हो जाएगा, तो तेरह का ऑप्शन राइट आपका सही जवाब बनेगा ए नंबर, कृष्णा और पिनारू, कृष्णा और पिन्नारू नदी के मध्य नल्ला मल्ला की पहाड़ियां हैं, तो राइट आंसर आपका यहाँ पर ए हो जाएगा। अगला पूछा गया है वह दर्रा जो सर्वाधिक ऊंचाई में अवस्थित है, वह दर्रा जो सर्वाधिक ऊंचाई में अवस्थित है, जोजिला, रोहतांग, नाथुला या खैबर दर्रा। राइट आंसर आपका कौन सा बनेगा, राइट आंसर आपका बनेगा ये है आपका सी, आपका नाथुला दर्रा है, नाथुला दर्रा, ठीक है। और अगला आपसे पूछा गया है, यहां पर आपसे कह रहा है कि मरखा घाटी किस राज्य की प्रसिद्ध घाटी है। मरखा घाटी, ये मरखा घाटी है, ये कहाँ की प्रसिद्ध घाटी है, ये घाटी है आपकी लद्दाख और आपकी जम्मू कश्मीर के मध्य की एक प्रसिद्ध घाटी है मरखा घाटी, ठीक है। और आपसे अगला पूछा गया है जो कि लास्ट क्वेश्चन है कि कुल्लू घाटी कहाँ पर है, कुल्लू घाटी है ये कहाँ पर है, इसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना होगा कि इसका राइट आंसर आपका कौन सा हो जाएगा, ठीक है। आप लोग ऑफलाइन कमेंट जरूर किया करिए, ठीक है ना। और यहाँ पर डेली क्लास होती है, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा और आप देखिएगा कि जो हम पढ़ा रहे हैं आप प्रैक्टिस सेट उठाकर देखिएगा, हंड्रेड परसेंट आपको देखने को मिलेंगे क्वेश्चन जो आपको पढ़ाते हैं, ठीक है। History हो या पॉलिटी हो या ज्योग्राफी हो, ठीक है, आप लगातार प्रैक्टिस सेट लगा रहे हो, आप लग रहा होगा कि नहीं क्वेश्चन हमने पढ़ा भी है, ठीक है। तो आज की वीडियो में इतना ही रखते हैं, ठीक है ना। और पसंद आया तो वीडियो को लाइक भी करें।